पिपली लाइफ से अपनी एक्टिंग के कला से लोगों का दिल लुभाने वाले नत्था एक बार फिर लॉट के आ रहे हैं अपनी नई फिल्म मुन्ना मांगे मेम साब के साथ नत्था से जब हमने उनकी फिल्म के बारे में पुछा तो उन्होंने बताया कि यह एक सिंपल लॉफ स्टोरी है पिपली लाइफ से अपनी पहचान वानने आ रहे नत्था एक बार फिल्म करने जा रहे हैं जिसका नाम है मुन्ना मांगे मेम साब तो आजिए नत्था जिसे जानकारे लेते हैं कि यह फिल्म किस परकार से है नत्था जी सबसे पहले तेलगा टालिटी 4 뉴스 में आपका स्वागरत है ये फिल्म हारी आपकी किस प्रकार दार आपका इस फिल्म है? इसमें एक मुन्ना जो एक खुबसूरत नहीं है बसूरत से है जिसका सकल सुरत ठीक टाक नहीं है कोई पसंद नहीं करता है उसको एक दिन उसके मा यह कह देता है कि भई तुम्हें कोन कहता है कि तुम खुबसूरत नहीं हो और तुम बहुत खुबसूरत हो साथ किसी मेम साहब से हो गई है एक तो उसको ही लेके फिर मुन्ना के दिमाग में यह हो जाता है कि मेरी साधी किसी मेम साभ सोगा तो उस दिन से वो जब जवान हो जाता है तो सहर आ जाता है मुन्ना मेम साभ को कुजने के लिए क्योंकि गाव में तो ऐसे कोई लड़की होता नहीं है जो करती मेम साभ लगे उसको तो सहर मा के देखता है जो जीन तीसर पहने कड़ा ही है उसके पास में जाके एक कहता है कि हमारा नाम मुन्ना है और मेरी मा कहता है कि मैं बहुत सुन्दर हूँ मेरा साधी मेम साभ से होगा तुम मेरे से साधी कर रहो तो हर लड़की को जा जाके एक कहता है और पिरते रहता ह नत्था जी को उमिद है कि सिंपल लव स्टोरी फिल्म लोगों को बहुत पसंद आएगी नत्था को हमने इंस्टेंट केरदा निभाते तो देख लिया है अब उनका यह आशिकाना अंदाज देखने के लिए फिल्म के रिलीस का इंतजार होगा इसमें अचाना कब उसका तो कोट आदती बन जा रहता है ना कि हर लड़की को देखके साधी का उपर कहाया करने का तो एक दिन उसको फारनल लड़की मिल जाती है उसको रिकसे मेले जाके घुमाता है बजार बजार और जब उसको वो लड़की पैसा देने लगता है फारनल तो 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 उससे भी यह बात कहे चुका होता है कि मेम साभ हमार नाम मुन्ना है और हमारे साधी मेम साभ सोगा तो टो आप हमारे से साध़िक लो तो वो समझती नहीं है इंदी तो कुछ पे कुछ बोल देता है तो यह समझता है कि मतलब है रस देती है वो तो लगता है वो कि हाँ जब यह मेरे से साधिक कर लेगा जब पैसा देने जाती है तो वो पैसा नहीं लेता है जब अर्दस्ती हात में पकड़ा देता है पैसा हाथ को पकड़ किस कर लेता है चुम देता है तो उसको लगता है कि भस अब मेरा साधी इससे होनी ही वाला है तो मतलब वो उसको भी एक लगता है कि एक सही गार्ड मिला है जो मुझे घुमा रहा है इदर इदर तुकत इस टाइप के काहनी है इसका और इससे प्यार गार हो होता है ना साथी भी नहीं होता है यह उसको छोड़ के कर तो वापस अपना देश चेले जाती है